Hello students, O2 IAS Academy के चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस video में मैं बात करूंगा haryana civil services की प्रिपरेशन के बारे में और उसमें भी एक स्पेसिफिक टॉपिक कि इसकी तैयारी में हमें कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए, best books कौन सी हैं, उनकी हम लोग बात करेंगे। इस video को बनाने का जो कारण है वो ये भी है कि आप लोग बहुत सारा पूछ रहे थे, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि कौन सी किताबें पढ़ें, कौन सी नहीं पढ़ें। और सेकेंडली, हरियाणा में पिछली दफ़ा जो पेपर हुआ उसमें बहुत सारे ऐसे एस्पायरेंट्स थे जिन्होंने सारी बातों को इग्नोर करके सिर्फ ऐसी कुछ बुक्स पढ़ी थी जो मार्केट में सिंपल एक एक बुक होते हैं जीके को कवर करने वाला। Because ये एक धारणा था हरियाणा में कि पेपर जो है वो वन लाइनर आता है, लेकिन पेपर इस बार वाले पेपर ने वो मिथ को ब्रेक कर दिया है जिसके बारे में हम लोग वार्निंग्स अर्लियर भी दे रहे थे। तो इसलिए भी ये video आपके लिए जरूरी हो जाएगा। You will know कि कौन सी अच्छी बुक्स है जिनसे हम लोग इस सिलेबस को पूरा कर सकते हैं। तो हम लोग शुरू करते हैं। बिफोर we begin, अगर आप haryana civil services की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो O2 IAS Academy आपके लिए online as well as offline courses run करता है। और यहाँ पे ऑनलाइन कोर्सेज के लिए आप O2 IAS Academy की मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे live and recorded courses available है। ऑफलाइन के लिए आप नीचे दिए गए नंबर या वेबसाइट विजिट करके वहाँ पे अपना इंक्वायरी ड्रॉप कर सकते हैं। दोनों तरीके के कोर्सेज ऐप पे अवेलेबल है। मेरा नाम है Santokh Singh Brar, I am a senior mentor here, specifically state civil services like Punjab and Haryana मैं स्टूडेंट्स को गाइड करता हूं। अगर इस video के बाद भी आपके कुछ डाउट्स पेंडिंग रह जाते हैं, आप कुछ पूछना चाहते हैं, तो you can directly follow me on these insta social media handles. So चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ना बुक से पहले स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि तैयारी कब शुरू करनी चाहिए। तो बेसिकली मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि वो लोग जो नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं कि नोटिफिकेशन आएगी तो तैयारी शुरू करेंगे, देखिए जब भी नोटिफिकेशन आता है, अगर मैं इसी बार का उदाहरण लूं तो मार्च 2021 में नोटिफिकेशन आया था और सितंबर 12 को इनका प्रीलिम्स था, और वो भी डिले कोविड की वजह से हुआ था। नॉर्मली 3 या 4 महीने का टाइम हमें वहां पे मिलता है और अब अगर एक्सटेंड हुआ तो 5 या 6 महीने मैक्सिमम प्रीलिम्स के लिए आपको मिलेंगे। और अगर मैं आपके कंपटीशन की बात करूं तो आपको जीएस का सिलेबस उस कंपटीशन लेवल से तैयार करने में लगभग 10 से 12 महीने का टाइम लगेगा, अगर आप सुपर ह्यूमन नहीं हो। तो तैयारी के लिए आपको नोटिफिकेशन का इंतजार करना मेरी तरफ से एडवाइजेबल नहीं है। आप अभी से तैयारी शुरू करिए जिसके पास अभी टाइम अवेलेबल है। एक डेढ़ साल में you will be fully ready. जब भी नोटिफिकेशन आएगा आप पेपर देने के लिए तैयार होंगे। Just you need a brush up previous syllabus. अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, नोटिफिकेशन से शुरू कर रहे हो तो नहीं होगा। इस बार भी हमने बहुत सारे स्टूडेंट्स देखे 3-4 महीने में पढ़ के सिविल सर्विसेज की तैयारी नहीं होती है। आप एसएससी बैंक की तैयारी शायद कर सकते हो।
ठीक, तो दूसरी बात, अब किताबों की डायरेक्टली हम लोग बात करते हैं कि बुक्स कौन सी हमें पढ़नी चाहिए। बुक्स कवर करने से मेरा मोटिव है कि जनरल स्टडीज, चाहे वो प्री का है चाहे वो मेंस का है, लैंग्वेजेस जो का जो पेपर आता है वो सारा कुछ हम लोग कवर करेंगे। अब अप्रोच वही रहेगा और हमेशा यही अप्रोच आपको फॉलो करना चाहिए, क्या कि हमें एक सब्जेक्ट की एनसीईआरटीज की किताबें पढ़नी है प्लस कोई एक आध स्टैंडर्ड बुक वहां पे पढ़नी है, सो that की कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज हमें मिल जाता है। कंसिस्टेंटली पढ़ना होगा और आप अपनी अप्रोच से भटके ना तो वहां पे आपको एक मेंटर सपोर्ट की आवश्यकता रहेगी। ये कोई भी हो सकता है, कोई सीनियर जिसने ऑलरेडी पेपर क्रैक किया हो, कोई आपके सर्कल में जो ऑलरेडी बहुत टाइम से तैयारी कर चुका है, कर रहा है, आप उनकी सपोर्ट के अंडर ये काम कर सकते हैं। अब ये इस video में मैं दोनों चीजें आपको बता दूंगा कि कौन सी एनसीईआरटीज, कौन सी स्टैंडर्ड बुक्स हमें पढ़नी चाहिए और अदर सोर्सेस इसके साथ क्या रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अब फोकस सिलेबस हमारा जो है, इसका जरा स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा कि ये जो जनरल स्टडीज का पेपर आता है प्रीलिम्स में और ये जो है सी सेट का पेपर आता है, just for the your reference. आज हमारा टॉपिक बुक्स है तो हम उसी की बात करते हैं। पहला है जी करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स कैसे पढ़ें स्पेसिफिकली that HCS के लिए। एक बात समझिए, इस बार जो आपके पेपर की डिफिकल्टी लेवल थी, इन्होंने कोशिश किया है कि यूपीएससी के टाइप का, यूपीएससी जैसे क्वेश्चन तो नहीं, लेकिन यूपीएससी के क्वेश्चन का जैसा स्ट्रक्चर होता है वैसे स्ट्रक्चर डालने की। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन भी थे, थोड़ा डीप एनालिसिस वाले क्वेश्चन भी कुछ वहां पे रहे हैं। सो करंट अफेयर्स के लिए बहुत सारे लोग द हिंदू पढ़ते हैं, लेकिन स्टेट में आपके, अगर मैं हरियाणा स्पेसिफिक करंट अफेयर्स की बात करूं, द हिंदू में आते नहीं है। आपको कोई ना कोई एक्स्ट्रा न्यूज़पेपर वहां पे रेफर करना पड़ेगा। सो द हिंदू को अवॉइड करते हुए अगर आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़ते हैं तो that would be a great choice for me. ये आपको ज्यादा फायदा देगा इंस्टेड ऑफ द हिंदू। अच्छी न्यूज़पेपर कवरेज है, अच्छी लोकल स्टेट की न्यूज भी कवर करता है। फिर भी अगर आपको इंडियन एक्सप्रेस नहीं मिलता तो you can supplement it with the Tribune, जो कि स्टेट रिलेटेड न्यूज है, अगर आप द हिंदू ही पढ़ रहे हैं। वैसे मैं रिकमेंड नहीं करता द हिंदू पढ़ना, इंडियन एक्सप्रेस पढ़िए, दोनों चीजें कवर हो जाएंगी। अगर हिंदू पढ़ रहे हैं तो साथ में ट्रिब्यून पढ़ना पड़ेगा। और there is no shortcut for the newspaper कि न्यूज़पेपर पढ़े बिना कोई पीडीएफ पढ़ ली, कोई यूट्यूब video देख लिया, कहीं टेलीग्राम से नोट्स डाउनलोड कर लिए, these are the wastage of time. वो हर बार ही प्रूफ होता है, पेपर के बाद प्रूफ हो जाता है। लेकिन आप ध्यान रखिएगा, न्यूज़पेपर खुद से पढ़ना है। कैसे पढ़ना है इस पे मेरा एक घंटे का लेक्चर है, ऊपर आई बटन पे क्लिक करिएगा वो मिल जाएगा, तो वहां से आप देख सकते हैं। दूसरा, एक मंथली करंट अफेयर मैगजीन आपको रेफर करना है। जिस दिन से शुरू करोगे तैयारी उसी दिन से रेफर करना स्टार्ट कर दीजिएगा। कितने करंट अफेयर लोग पूछते हैं पढ़े जाएं, तो मैं वैसे बोलता हूं एक से डेढ़ साल के करंट अफेयर आप पढ़िए, लेकिन न्यूज़पेपर सिर्फ करंट अफेयर के लिए नहीं, ये ओवरऑल जीएस की भी नॉलेज आपकी इन्हांस करता है, तो वो तो पहले दिन से पढ़ना है।
एक मंथली मैगजीन जो कि आपके पिछले महीने के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेगी वो ले लीजिए, जो भी मार्केट में आपको अच्छी मिलती है, किसी अच्छे पब्लिशर के द्वारा पब्लिश करेगी, जैसे दृष्टि की मैगजीन अच्छी आती है या इन फोकस एक अच्छा मैगजीन है, या आप O2 के एप्लीकेशन पे जाएँगे तो वहाँ पे भी हर हर महीने एक मैगजीन पब्लिश किया जाता है। <clears throat> योजना कुरुक्षेत्र है, एज अ बिगनर अभी रहने देना, in the mid week, mid of your preparation आप स्टार्ट कर सकते हो, because ये टाइम टेकिंग प्रोसेस है। दूसरा आता है history. <coughs> Sorry, history as a subject हमें क्या-क्या पढ़ना चाहिए, तो there is a list provided here, again आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एनसीईआरटीज एज वेल एज कुछ स्टैंडर्ड किताबें। एनसीईआरटीज अगर आप देखेंगे class six are past, seventh are past, eighth are past, ये पढ़नी है। क्लास इलेवेंथ की ओल्ड एनसीईआरटी जो आर एस शर्मा थी एंशिएंट इंडिया के लिए, इसको पढ़ सकते हैं। क्लास ट्वेल्व की जो थीम्स इन लेटेस्ट नए वाली थीम्स इन वर्ल्ड हिस्ट्री, ये आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा कुछ लोग तमिलनाडु बुक बोर्ड की भी किताबें रेफर करते हैं, न्यू वाली तमिलनाडु बोर्ड की जो बुक्स हैं वो भी अच्छी हैं। प्लस वन प्लस टू की वो बुक्स भी आप पढ़ सकते हैं। इन दो बुक्स को आप रिप्लेस करके उन दो किताबों को भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दोनों को, दोनों का पढ़ने का मतलब नहीं, दोनों में से एक पढ़िएगा, अच्छी है। ये आपको इंटरनेट पे अवेलेबल मिलेंगी, ये भी आपको आपके आसपास मार्केट में मिल जाएँगी। अपार्ट फ्रॉम दिस स्टैंडर्ड किताबों की बात करते हैं। If you are done with the ancient history well, अगर आपने एनसीईआरटीज और तमिलनाडु बोर्ड की बुक्स में से कुछ अच्छे से एंशिएंट हिस्ट्री कवर कर ली तो उस पर स्टैंडर्ड और कोई बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं, क्वेश्चन वहीं से अक्सर निकल आता है। दूसरा, मेडिवल इंडिया के लिए सतीश चंद्रा की बुक है, ये it's, it's completely optional because NCERT level से ठीक ठाक कवर हो जाता है मेडिवल हिस्ट्री, बट फिर भी अगर आपको तसल्ली करनी है तो आप पढ़ सकते हो, ऑप्शनल है, लिस्ट में डाल रहा हूँ। कंपलसरी बुक्स कौन सी है? मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री स्पेक्ट्रम की जो राजीव अहीर की बुक है, ये आपने कंपलसरी पढ़नी है। और मेंस में जो वर्ल्ड हिस्ट्री के सिलेक्टेड टॉपिक्स आते हैं वहाँ आप नॉर्मन लॉवे की किताब से उसको पढ़ सकते हैं, सिलेक्टेड टॉपिक, सारी बुक नहीं पढ़नी है। तो these are the related to history. As apart from that जो डेली न्यूज़पेपर है वहाँ पे लेटेस्ट कुछ एक्सकेवेशन हो रहा है, किसी मंदिर के बारे में बात आ रही है, किसी आर्किटेक्चर के बारे में बात आ रही है, तो वो वहाँ से आप अगर नोट्स बनाएँगे तो वो भी आपको हेल्पफुल रहेंगे। Secondly that art and culture, art and culture में जो स्टैंडर्ड किताब रिकमेंडेड है that is Nitin Singhania. But अगर मैं नंबर ऑफ पेजेस की बात करूँ और इसकी यूटिलिटी की बात करूँ कि हार्डली पाँच या छः, छः सात क्वेश्चन यहाँ से आने की संभावना है और इतनी मोटी किताब पढ़ी जानी चाहिए या नहीं, तो I would recommend कि you can skip this book. आप सिर्फ प्लस वन की जो एनसीईआरटी है फाइन आर्ट्स की उसको पढ़िए, एंड जो करंट अफेयर जैसे सीसीआरटी वगैरह की वेबसाइट्स हैं, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की वेबसाइट्स हैं, वहाँ पे कुछ छोटे-छोटे डॉक्यूमेंट्स आते हैं regarding various art facts and, and dance forms etcetera, उनको आप रीड कर सकते हैं। एंड जो करंट अफेयर है पिछले डेढ़ साल में एक साल में जो करंट अफेयर में चलने वाले आर्ट फॉर्म्स थे, क्वेश्चन ज्यादातर वहीं से आने की संभावना रहती है। That is why I said you can't skip newspaper at all.
नेक्स्ट है जी ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में जो स्टैंडर्ड किताबें रिकमेंड करी जाती हैं, ये माजिद हुसैन सर की बुक है एंड एक जीसी लियोंग है, पतली सी किताब है। Apart from that other sources जो हैं वो है ऑक्सफोर्ड का जो मैप है वो आपके पास होना ही चाहिए। हर एक लोकेशन पिन पॉइंटेड याद नहीं हो सकती, but there should be a broader idea about the various, चाहे आप रिसोर्सेज की बात करते हैं, रिवर्स की बात करते हैं, माउंटेन्स की बात करते हैं, वो आपको उस मैप में पिन पॉइंटेड ना तो लेकिन ब्रॉड आइडिया वहां पे होना चाहिए कि कौन सी चीज कहाँ पे है। सेकेंडली एनसीईआरटीज। अब बुक्स की बात है, माजिद हुसैन आप नहीं भी पढ़ेंगे, I am okay with that, नहीं जरूरत है इसकी। आप जीसी लियोंग पढ़िए, छोटी सी बुक है standard, as well as plus one plus two की, प्लस वन प्लस टू की जो एनसीईआरटीज है उनको अच्छे से रेफर करना है। थोड़े बहुत नोट्स मार्केट में मिल जाते हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी जो है, वर्ल्ड ज्योग्राफी पे आप रेफर कर सकते हैं, एक दो एक्स्ट्रा आइटम्स इंटरनेट पे या हमारी ऐप पे भी अवेलेबल है। बाकी माजिद हुसैन बहुत मोटी किताब है, ये आपका टाइम ज्यादा लेगी, नाको चने चबा देगी, इसको अवॉइड भी करेंगे तो चल जाएगा, कोई बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होने वाला। नेक्स्ट है पॉलिटी, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे <clears throat> HCS में जैसे इस बार क्वेश्चन आए या नॉर्मली यूपीएससी में जैसे क्वेश्चन आते हैं, तो वो एक ही स्टैंडर्ड बुक है, that is Laxmikanth, M Laxmikanth पढ़ने के बाद लगभग क्वेश्चन जो है वहां से सॉल्व हो जाते हैं। यहाँ पे सारी एनसीईआरटी जो रिकमेंडेड है उनको आप स्किप कर सकते हैं, एक्सेप्ट that जो प्लस टू की पॉल साइंस की है, कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स या politics in India and independence, ये आपको बाद में भी काम आएगी, ये आप पॉल साइंस वाली पढ़ सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन वाला जो पार्ट है, संविधान वाला जो पार्ट है, वो एम लक्ष्मीकांत से पढ़िए, मोर देन सफिशिएंट है। अगर 20 क्वेश्चन आ रहे हैं तो 15-16 यहां से हो जाएंगे। अगर मैं इंटर गवर्नेंस की बात करूं तो जैसे कुछ extra documents, administrative reform commission की बात है या कॉन्स्टिट्यूशंस को कंपेयर किया जाता है, तो वो एक, एक एम लक्ष्मीकांत सर की ही बुक आती है गवर्नेंस पे, लेकिन वो अभी नहीं, बाद में पढ़नी है। एज वेल एज जो सेकंड एआरसी की रिपोर्ट है, इसका भी जो नोट्स फॉर्म में पीडीएफ है वो इंटरनेट पे मिल जाता है, इसको पढ़ा जाता है। और गवर्नेंस के जितने क्वेश्चन है वो करंट से ज़्यादा उठाए जाते हैं सरकार के द्वारा, न्यू जो लॉ पॉलिसीज वगैरह है उनको आपने अच्छे से पढ़ना है। और जो इंटरनेशनल रिलेशन है इस पे भी मैग्रो हिल पब्लिकेशन की एक बुक है, बट हालांकि ये भी एक कंटेम्प्रेरी सब्जेक्ट है, तो करंट अफेयर्स को अगर आप आईआर के पर्सपेक्टिव से पढ़ेंगे तो वहां से बहुत सारी चीजें आपको गेन करने को मिलेंगी। फिर भी कोई बुक पढ़ना चाहता है तो वो आप टाटा मैग्रो हिल की बुक वहां से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है इकोनॉमी। तो इकोनॉमी में एनसीईआरटीज जो है प्लस वन की इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, प्लस टू की मैक्रो इकोनॉमी। इकोनॉमी की जो भी आप स्टडी करोगे ध्यान रखना है सिर्फ हमें मैक्रो इकोनॉमी ही पढ़नी है, माइक्रो इकोनॉमी हमारा पार्ट नहीं है। एक आध क्वेश्चन आता है लेकिन टाइम वो ज्यादा ले जाती है। स्टैंडर्ड किताबें, यहाँ पे बहुत सारे लोग मैक्रो हिल पब्लिकेशन की बुक पढ़ते हैं रमेश सिंह की, लेकिन मेरे लिए वो बुक ज्यादा बल्कि है, आपको उतना यूटिलिटी उसका निकलेगा नहीं। अगर आप संजीव वर्मा की भी बुक पढ़ेंगे तो I am okay with that. ये बुक पढ़िए, एनसीईआरटीज पढ़िए, प्लस करंट डॉक्यूमेंट्स जस्ट लाइक बजट है, इकोनॉमिक सर्वे है, इसको पढ़िए, ज़्यादातर क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसीज, गवर्नमेंट स्कीम्स जो है वहां से ज़्यादातर चीज़ें कवर हो जाती हैं। नेक्स्ट आता है जी इन्वायरमेंट। स्टैंडर्ड किताब अगेन बहुत बल्क बुक है शंकर आईएएस की, आजकल इसका यूटिलिटी भी कम हो रहा है। जैसे क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन जो है ज्यादातर करंट अफेयर से आता है, तो इन्वायरमेंट के करंट अफेयर अलग से कंपाइल करके रखिए। एनआईओएस के जो इन्वायरमेंट के नोट्स है वहां से कुछ selected chapters, and more importantly NCERT में जो इकोलॉजी का पार्ट है, स्पेसिफिकली जो बेसिक इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट का पार्ट है, एनसीईआरटी के बायोलॉजी चैप्टर नंबर 13 एंड 16 से आप अगर पढ़ लेंगे तो वो आपको काफी हेल्प करेगी, राइट। इसके बाद science and technology, science and technology के लिए बेसिकली आपने छठवीं से दसवीं, वैसे तो आठवीं से दसवीं एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा। एक बुक है that is McGraw Hill publication की बुक आती है, रवि पी अग्रहरी की बुक है, ये बुक लेंगे सारी चीजें कवर हो जाएंगी। एक मैगजीन साथ में रेफर कर लीजिएगा साइंस रिपोर्टर, because अगर कोई टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन आता है तो वो करंट से होगा, और ये मैगजीन आपको 20-30 पेजेस में ठीक ठाक कवरेज दे देती है। Then society, mains में कई बार क्वेश्चन आता है सोसाइटी से, तो एनसीईआरटीज रेफर करिए। अगर एक मैगजीन फॉलो कर सकते हैं, अभी नहीं लेकिन आ, महीने में एक आध एडिटोरियल इसका पढ़ लिया करिए, that is economic and political weekly. Plus one और प्लस टू की जो सोशोलॉजी की एनसीईआरटीज है वहां से सिलेक्टेड टॉपिक्स पढ़ के भी आपका सोसाइटी का पार्ट हो जाएगा। दूसरा है disaster management and internal security. एक क्वेश्चन आना है आपके मेंस में, एक क्वेश्चन आएगा, लेकिन और कोई सोर्स अवेलेबल नहीं है। अगर डिजास्टर मैनेजमेंट की बात करूं तो 2017 में योजना का एक जनवरी का इश्यू आया था, 50-60 पेजेस में लगभग सारे डिजास्टर मैनेजमेंट वहां पे कवर्ड है, तो ये एक पढ़ेंगे चल जाएगा। मुझे लगता नहीं कि आपको और चीजें वहां पे पढ़ने की आवश्यकता है। इंटरनल सिक्योरिटी के लिए वो बुक तो आपको लेनी पड़ेगी, challenges of internal security in India, वो अशोक कुमार जो पुराने आईपीएस सर है उनकी ये बुक है, that would be suffice. Mains में एक दो क्वेश्चन आते हैं स्टैट्स एंड एनालिसिस से, ये भी हमारी जो प्लस वन की एनसीईआरटी की बुक है उससे हो जाएंगे। अगर आपने कोई स्टैंडर्ड किताब खरीदनी है, हालांकि मैं रिकमेंड नहीं करता, अगर खरीदनी है तो स्पेक्ट्रम की बुक अच्छी है स्टैटिस्टिकल एनालिसिस पे मेंस के लिए, not for the prelims. Haryana GK, Haryana GK में बहुत अच्छी किताबें मार्केट में अवेलेबल नहीं है। आप हरियाणा का इकोनॉमिक सर्वे और बजट पढ़िए, मेजोरिटी क्वेश्चन वहां से पूछे जा सकते हैं करंट से रिलेटेड। या एक जो अरिहांत की बुक आती है नो your state Haryana, वो भी ठीक ठाक कवरेज देता है। बाकी डिफरेंट सोर्सेज हैं, अगर आप फिर भी प्रॉब्लम फेस करते हैं तो ऊपर ना हमारी पूरी लेक्चर सीरीज फ्री है हरियाणा पे, सारा सोर्सेज को कंबाइन करके 30-35 लेक्चर हमने बनाए थे, वो आप देख सकते हैं। लेक्चर 1 से 35 तक वो सारी चीजें कवर करेगा। अब भाषाओं के अंत में भाषाओं की बात करते हैं, लैंग्वेजेस की। तो इंग्लिश के लिए लूसेंट जनरल इंग्लिश प्लस एक न्यूज़पेपर एडिटोरियल वगैरह आप पढ़ रहे हैं तो धीरे धीरे भाषा का सुधार हो जाएगा। अपार्ट फ्रॉम this जो हिंदी है, हिंदी ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट प्ले करता है बिकॉज स्कोरिंग पेपर है, हंड्रेड मार्क्स का ये आएगा, हंड्रेड मार्क्स का ये आएगा मेंस में। तो हिंदी के लिए जो बुक आपने फॉलो करनी दैट इज एच जी पब्लिकेशन, इस बुक को फॉलो करिए। जो हिंदी है इसमें आपका अच्छा स्कोर आना चाहिए, प्रैक्टिस से आएगा। एक एक हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए कभी कभार वीकली बेसिस पे, उसके एडिटोरियल्स का इंग्लिश में मीनिंग, इंग्लिश का हिंदी में मीनिंग लिखना शुरू करिए। बेसिकली शब्दावली सुधारिए, ग्रामर के साथ साथ शब्दावली आपकी, आपका वोकेबलरी अच्छा होना चाहिए लैंग्वेज का, तो आपका स्कोर वहां पे ठीक आएगा जब भी आप ऐसे वगैरह लिखोगे। So these were the important books जो मुझे लगता है एक सीरियस एस्पायरेंट को फॉलो करनी चाहिए। अगर आप नॉन सीरियस एस्पायरेंट हो तो आप जानते हो आपने वही लूसेंट वगैरह देखनी है, विच इज अ शॉर्टकट, और शॉर्टकट सिविल सर्विसेज में नहीं चलते। ठीक, so that's all for today. अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे। अगर कोई इश्यूज रहे तो आप मुझे कमेंट में या सोशल मीडिया पे पूछ सकते हो। Thank you so much.